जादा थन्डा पाणी पीने से बांजपन की बिमारी हो जाती है जो औरती चहरे पर चुकंदर का छिलका लगाती है उन्हें कभी भी करीम लगाने की ज़रूरत नहीं परती 3. नीम्भू का पानी कंगी पर लगा कर बालों में लगाने से बाल जमकदार और मुलायम हो जाते है 4. अद्रक वाला पानी पीने से शरीर में जमा हुआ खून चलने लगता है 5. बादाम खाते वक्त मुँ में कवी कडवे बादाम आ जाये तो उसे खाना नहीं चाहिए ये हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं होता 6. आंखों में आंख का दूद भूल कर भी नहीं डालना चाहिए नहीं तो आंखों की रोशनी हमेशा के लिए चली जाती है 7. ज्यादा टेंशन लेने से खून गाड़ा हो जाता है इस से खून के ठके बनने लगते हैं यहीं कारण है कि ज्यादा टेंशन लेने से हार्ट अटेक का खत्रा बढ़ जाता है बैंस के दूद में चने भिगो कर खाने से दुबला पंदूर होता है और शरे ताकतवर बनता है जब छींक आए तो सर जुका लो यादाश अच्छी हो जाएगी लहसुन को छील कर उसकी कलियों को दर्वाजे और खिडकियों के पास रख दे इससे छिपकली नहीं आएगी जब मुबाइल फोन एक्तम डिस्चार्ज हो गया हो तो फोन ना सुने क्योंकि उस समय रेडियेशन हजार गुना जादा होती है जो हमारे दिमाग और बिमार करने के लिए काफी है नमबर बारा यदि आप टाइलर जाते समय अपने दांतों को दबा कर रखते हैं तो दांत मजबूत रहेंगे और कभी लक्वा नहीं होगा नमबर तेरा कीचन से चूहों को भगाना चाहते हैं तो कीचन के कोने कोने में कपूर रख दे नमबर चोदां अगर केला खाने से आपको कपज की प्राब्लम होती है तो केला खाते समय उस पर थोड़ा सा काला नमक डाल दे इससे कपज की समस्या नहीं होगी नमबर पंदरां ऐसे लोग जिनका बलड प्रशर कम हो जाता है वहरोजाना खजूर का सेवन करे इसके अलावा लाल चुकंदर का इस्तेमाल भी बेतर रहता है अगर कोई बंदा अजीब तरीके से और ज्यादा खाता है तो वहे टेंशन में रहता है नमबर स्तारां ज्यादा चीनी वाली चाए पीने वाले लोग जल्दी ही मुटापे का शिकार हो जाते हैं नमबर अठारां दही में चीनी मिला कर खाने से पेट दड़ में आरा मिलता है नमबर उन्नेस जो महिलाएं बालों को बांद कर रखते हैं तो उनके दिमाग को ताकत मिलती है और बाल कम गिरते हैं नमबर बीस दही के साथ मचली का सेवन करने से आपको कई बिमारियां हो सकती हैं नमबर इकेस मूली के साथ दूद, खीच, संत्रा, करेले वह चाए का सेवन भूल कर भी ना करें यह आपके शरीर में जहर के सामान कार्य करता है नमबर बाईस अगर पेट में दर्द हो तो जीरा पीसकर शेहद के साथ चाटलो फोरण ठीक हो जाएगा नमबर तेईस, सोने से पहले सौंफ का सेवन करने से आँखों की रोशनी तेज होती है इसलिए एक चमस सौंफ के साथ दो बादाम खाएं, कुछ भी दिनों में अच्छे परिनाम मिलने लगेंगे नमबर चौबिस, पत्री होने पर हल्दी को पुराना अच्छा चांच में मिला कर पीने से पत्री जड़ से नश्ट हो जाती है नमबर पच्चिस, एक चमस जीरा रात को पानी में भिगो दें, सुभे उठकर जीरे वाला पानी पी लेने से लीवर मजबूत होता है और कब से चुटकारा मिलता है नमबर 26, हल्दी नमक और सरसों के तेल को मिला कर पेस्ट बना कर मंजन करें इस से दांतों में लगे हुए कीड़े मर जाते हैं नमबर 27, खुन की कमी को एनिम्या कहते हैं शेहद में मौजोद आयरन की मात्रा एनिम्या की खत्रे को कम कर देती है नमबर 28, रात की वक्त अनार खालेने से दिमाग को बेतर ताकत हांसिल होती है नमबर 29, थोड़े से जीरे को दूद के साथ खाने से कम सुनाई देने वाला रोक दूर हो जाता है नमबर 30, भोजन के बाद थोड़ा सा अनार दाना, उसमें काला नमक और मिश्री पीस कर मिलाने से के बाद पानी के साथ एक चमच खाने से भूख बढ़ती है नमबर 31, रुक रुक कर बोलने वाला या हकलाने वाले व्यक्ति को तेज पत्ताजीब के नीचे रखकर चूसना चाहिए इससे हकलाना तथा तुतलाना दूर हो जाता है फ्रेंड्स इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हल्प मिली हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें और मेरे ऐसे ही टिप्स और ट्रिक्स की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर आल पर टच कर दे ताकि जब मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट